आज हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल नाश्ता। 10 से 15 मिनट का काम है और ये बढ़िया सा नाश्ता बन के तैयार होगा। बच्चों को इसे बहुत मज़ा आएगा खाने में। आप इसे केचप के साथ दे सकते हैं, चाय और दूध के साथ भी इस नाश्ते को खाया जा सकता है, बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसको सफ़र में भी लेके जा सकते हैं। तो बनाना कैसे, चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने आधी कटोरी छोटी वाली मूंग की दाल ली है, पीली मूंग की दाल। इसको धो के अच्छे से हम आधे घंटे के लिए या समय है तो एक घंटे के लिए हम भिगो के रख देंगे और इसको मैंने हल्दी डाल के पका लिया है। अब देखिए इस तरह से मैंने दाल को बॉईल कर लिया है कुकर में। तो ये दाल जो मैंने पकाई है इसको मैं एक बर्तन में ले लूँगी और थोड़ा सा दाल को हम लोग मैश कर लेंगे ताकि अगर कोई भी मोटा टुकड़ा है तो वो रहेगा नहीं, अच्छे से मैश हो जाएगी दाल। तो एक बार फिर से बता देती हूँ, मैंने दाल को भिगो के रखा था एक घंटे के लिए और उसमें मैंने हल, हल्दी डालकर उसको मैंने पका लिया है। तो यहाँ हमारी तैयार है कुकड मूंग की दाल। तो यहाँ दाल को मैश करने के बाद हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच अजवाइन, साथ में ही हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो यहाँ मैं आधा चम्मच चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल कर रही हूँ, आपको तीखा पसंद है आप और डाल सकते हैं। एक चम्मच कलौंजी, जिसे प्याज के बीज भी कहा जाता है, और एक चम्मच सादा नॉर्मल लाल मिर्च जो हम यूज़ करते हैं, और स्वाद अनुसार नमक हम इसमें डालेंगे। और थोड़ा सा तेल डालूंगी ताकि अंदर से थोड़ी खस्ता बनेगा, सॉफ्ट बनेगा। तो दो चम्मच मैंने तेल डाला है। अब इसमें चार चम्मच मैं बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो बारीक वाली सूजी आती है वो इस्तेमाल करेंगे। और एक कटोरी या एक कप कह सकते हैं आप गेहूं का आटे का इस्तेमाल करेंगे। अब इस आटे को हम इसी दाल के साथ मैश कर, हल्के से मैश करके हम लोग इसी में आटा लगाएंगे। अगर ज़रूरत है तो हम इसमें दो तीन चम्मच पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो दाल हमने ली है, क्योंकि दाल, दाल की क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए ताकि आटा उसी में बन जाए, ताकि जो नाश्ता हम बनाएंगे वो हेल्दी भी बनेगा। तो इस तरह से अगर ज़रूरत है तो हम थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं और इस आटे को हम अच्छे से लगा के तैयार कर लेंगे। और आटे को लगाने के बाद हल्का सा तेल लगा के इसे चिकना करेंगे और इसको हम रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। तो बहुत सिंपल नाश्ता है, लेकिन बनाने का तरीका थोड़ा अलग हो सकता है। तो इस तरह से बच्चे जब देखेंगे, बच्चों को मज़ा आएगा खाने में, तो आप इसको बना के रख भी सकते हैं। तो इस तरह से मैंने आटा लगा दिया है, हल्का सा तेल लगा दिया है ऊपर, ताकि ये सूखे ना, ऊपर से जो परत है वो कड़क ना हो। और अच्छे से इसको मसल के हम पंद्रह मिनट के लिए ढक्कन लगा के छोड़ देंगे। अब पंद्रह मिनट के बाद हमें इसको बेलना है, तैयार करना है। तो जिस तरह से हम रोटी की लोइयाँ बनाते हैं उसी तरह से मैंने सारी लोइयाँ बना बना के तैयार कर दी हैं। जैसे हम रोटी की बनाते हैं या पराठे की बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही। तो बस यहाँ हम इसको बेल लेंगे। अब बेलते वक्त ध्यान रखना है, ना तो बहुत ज़्यादा पतला करना है, ना ही बहुत ज़्यादा मोटा रखना है। तो इस तरह से जैसे हम गोल रोटी बेलते हैं उसी तरह से मैं पहले इसको बेल लूँगी। तो इसको हमें बनाना है स्क्वायर कट में, ताकि ये दिखने में भी बड़ा इंटरेस्टिंग लगे।
तो इस तरह से गोल मैंने बेल लिया है। अब एक चाकू ले लेंगे या आप पिज़्ज़ा कटर ले सकते हैं और जो साइड वाले किनारे हैं वो हम निकाल देंगे ताकि एक परफेक्ट स्क्वायर पीसेस हमें मिल पाएँ। तो इस तरह से हम साइड के एक्स्ट्रा जो है वो हटा देंगे। और जो बीच का हिस्सा हमारे पास बचा है, इसको फिर से मैं बीचों बीच एक इस तरह से निशान कर दूँगी और एक इस तरह से कट लगा देंगे ताकि हमारे पास देखिए स्क्वायर साइज़ के तैयार हो जाएँगे। तो इस तरह से बनाएँगे। गोल बनाने की बजाय हम लोग इस तरह से भी कटिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से जितना भी आटा मैंने तैयार किया है, पहले मैं बना के बेल के रख लूँगी और उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो सिंपल जैसे हम पूड़ी फ्राई करते हैं, बस उसी तरह से हमें फ्राई करनी है। यहाँ ध्यान ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है। अब तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी ये बहुत अच्छे से फ्राई होके निकलेंगे, अंदर से कच्चे नहीं रहेंगे। तो पहले आप एक डाल के देख लें, तेल अच्छे से गर्म हो गया है, उसके बाद ही हमें दूसरी डालनी है। तो यहाँ मैंने तेल कम यूज़ किया है, इसलिए मैं दो दो तीन तीन करके फ्राई करूँगी। अगर आप ज़्यादा तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक साथ आप सात आठ तल सकते हैं। तो बस इसको हल, बहुत अच्छे से हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। अच्छा सा गोल्डन कलर इसमें आ जाना चाहिए और फिर हम इनको निकालेंगे। तो इस तरह से सारा नाश्ता जो हमने बना के तैयार किया है उसको तल के निकाल लेंगे और आप इसे गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे चाय दूध के साथ भी सर्व कर सकते हैं, हरी चटनी केचप के साथ भी इसको सर्व किया जा सकता है या ऐसे भी इसको खाया जा सकता है अचार के साथ। थोड़ा डिफरेंट रेसिपी है, दाल का फ्लेवर इसमें आएगा और गेहूँ के आटे से हमने बनाया है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करिएगा। मेरे चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें ताकि नई नई रेसिपीज़ आपको देखने को मिले। अगर आप मेरे ऑलरेडी सब्सक्राइबर हैं तो नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दें ताकि हर रेसिपी आप तक पहुंच सके। तो मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.